Hello everyone, welcome to Learner Bee Extra. I am Shivani Chauhan. इस वीडियो में हम देखेंगे Class9th Maths की बुक का Chapter 7 Triangles की Exercise 6, uh, 7.1 का क्वेश्चन 1 एंड 2। तो क्वेश्चन 1 जो है इसमें हम लोगों को बोला गया है इन अ क्वाड्रिलेटरल। देखो क्या है ना कि एक क्वाड्रिलेटरल है जो है ए सी बी डी, तो क्वाड्रिलेटरल हमारा है ए सी बी डी। देखो यहाँ पे ये रहा ए सी बी डी, ये क्वाड्रिलेटरल है। इसमें A C is equals to A D है, यानी कि जो ये वाली साइड है ना ए सी, हमें बता रखा है ए सी जो है वो ए डी के क्या है, इक्वल है। And A B bisect A, A B ये जो लाइन है ये ए को बाइसेक्ट कर रही है, यानी कि ए को काटती हुई जा रही है। शो that हम लोग को शो करना है कि triangle A B C is congruent to triangle A B D, ठीक है। तो हमें ये तो क्या करना है, प्रूफ करना है ये चीज़ कि triangle A B C is congruent to triangle A B D. और what can you say about B C and B D. तो, अ, ये जो बी सी लाइन है, ये बी सी लाइन है और बी डी, इनके बारे में हम लोग क्या कह सकते हैं ये भी हम लोगों को बताना है। तो देखो क्या होता है ना, हमें अगर कोई भी ट्रायंगल को कॉन्ग्रुएंट प्रूफ करना है तो या तो हमें, अ, तीन साइड उसकी करनी पड़ेंगी या फिर एंगल करने पड़ेंगे। तो बड़ी सारी प्रॉपर्टी होती है जो हम अभी तक क्लासेस में इससे पहले भी पढ़ के आ, आ चुके हैं, उसका भी मैं एक अलग से वीडियो बना दूँगी सारी की सारी प्रॉपर्टीज़ का। तो अभी देखते हैं कि हम लोगों को तो ये चीज़ गिवन है ना कि ए सी जो है वो बराबर है ए डी के, यानी कि देखो ये वाली लाइन ए सी और ये वाली बी डी, ये दोनों क्या हैं, ये दोनों तो आपस में इक्वल हैं और ये चीज़ हमें गिवन है। अब हम लोग आगे क्या करेंगे, हमें ये भी पता है कि ए बी जो है वो बाइसेक्ट कर रहा है इसको। तो जब भी देखो कोई लाइन ना किसी एंगल को बाइसेक्ट करती है, जैसे कि ये था सी ए और डी, सी ए डी, ये इस तरीके से है और इसको ऐसे करके एक लाइन बाइसेक्ट करती हुई जा रही है। तो ये लाइन जो इस एंगल को, ये वाला जो एंगल है, इस एंगल को जो लाइन बाइसेक्ट करती हुई जा रही है ना, तो ये वाला एंगल और ये वाला एंगल हमारा इक्वल हो जाएगा। तो कोई भी लाइन जब किसी एंगल को बाइसेक्ट करती है तो वो उस एंगल को इक्वल पार्ट्स में डिवाइड कर देती है। तो it is given that A C and A D are equal. तो जो ए सी है और ए डी है ये इक्वल है, तो A C is equals to A D and the line segment A B bisect A. तो जो A B by A B line segment है ये इसको बाइसेक्ट कर रही है इस एंगल को। अ, तो हम लोगों को क्या प्रूफ करना है, हम लोगों को प्रूफ करना है कि ये दोनों जो हैं वो कॉन्ग्रुएंट हैं। तो अब आप लोगों को ट्रायंगल बिल्कुल याद है, देखो ट्रायंगल ये है, ठीक है, इसको अब मैं इधर एक साइड और बना देती हूँ ताकि हम लोग को जब भी हम क्वेश्चंस करेंगे तो हमारे सामने रहे ऐसे करके। ये देखो, ये हमारा इस तरीके से क्वाड्रिलेटरल गिवन है और इसमें हमें ऐसे ये भी बता रखा है कि ये वाला और ये वाला इक्वल है और क्योंकि ये वाली लाइन बाइसेक्ट कर रही है तो ये वाला एंगल और ये वाला एंगल भी आपस में इक्वल हो जाएगा। तो इसलिए A C is equals to A D, ये हम लोगों को A C is equals to A D ये हमें क्वेश्चन में ही गिवन है। अगर हम लोग कौन कौन से ट्राइंगल लेंगे, हम लोग ट्राइंगल ले रहे हैं ए बी सी ये वाला ट्राइंगल और A B D, A B D ये वाला ट्राइंगल। ये ट्राइंगल वन है, ये ट्राइंगल टू है। इन दोनों ट्राइंगल में ये वाला, ये वाली लाइन इस वाली लाइन के इक्वल है और ये वाला एंगल इस वाले एंगल के इक्वल है क्योंकि ए बी ने बाइसेक्ट करा है इस बड़े एंगल को और ए बी ए बी जो है ये दोनों तो कॉमन है। तो हमारे पास दो तो साइड हो गई, ठीक है, और एक एंगल हो गया, तो यानी कि हमारी प्रॉपर्टी हो गई है side angle side. Side angle side congruency से जो ये वाले जो दोनों जो ट्राइंगल्स हैं ना ये आपस में क्या हो जाएंगे, कॉन्ग्रुएंट हो जाएंगे। तो कौन सी प्रॉपर्टी यहाँ पर लग रही है, यहाँ पर जो प्रॉपर्टी लग रही है वो लग रही है side angle side. Side angle side से हम लोगों के जो ए बी सी ट्राइंगल हैं वो कॉन्ग्रुएंट हो जाएंगे ट्राइंगल ए बी डी के। और जो सेकंड पार्ट था ना क्वेश्चन का कि हम लोग इस वाले बी सी और बी डी के बारे में क्या कह सकते हैं, तो ये देखो ये जो बी सी है और बी डी है ये भी आपस में इक्वल हो जाएगा। B C is equals to B D और ये किससे होगा, by C P C T. C P C T होता है congruence part of congruent triangle. तो देखो क्या होता है ना, जैसे कि हम लोगों को ये पता लग गया कि हमारा जो ये वाला ट्राइंगल है, ये जो ट्राइंगल है ये वाला ट्राइंगल, ठीक है, और ये वाला ट्राइंगल, ये दोनों आपस में कॉन्ग्रुएंट हैं, हमें ये चीज़ पता लग गई है। तो ये वाली लाइन इस वाली लाइन के इक्वल है, ये एंगल इस एंगल के इक्वल है, ये वाली लाइन कॉमन है, तो जो बचे हुए दो लाइंस है ना वो भी आपस में क्या हो जाएंगी, आपस में इक्वल हो जाएंगी, क्योंकि कॉन्ग्रुएंस एंगल के जो, जो पार्ट्स होते हैं ना वो आपस में इक्वल होते हैं। तो यानी कि बी डी और सी बी भी आपस में इक्वल हो जाएंगे by congruence part of congruent triangle C P C T से। तो क्वेश्चन नंबर वन ये हम लोगों ने देख लिया। अब हम देखते हैं क्वेश्चन नंबर टू। ठीक है, तो क्वेश्चन नंबर टू में हम लोगों को बोला गया है कि एक क्वाड्रिलेटरल है ए बी सी डी, ये क्वाड्रिलेटरल वो होता है जिसके चार साइड्स होते हैं, तो एक क्वाड्रिलेटरल है ए बी सी डी जिसमें A D is equals to B C है, यानी कि जो ये वाली लाइन है A D is equals to क्या है, बी सी, यानी कि A D is equals to B C है। ये हम लोगों को ये वाली चीज़ गिवन है। हम लोगों को प्रूफ कर, और हम लोगों को ये भी पता है कि angle D A B is equals to angle C C A B, D A B यानी डी ए बी, ये ये वाला जो एंगल है डी ए बी, ठीक है, ये angle, angle D A B, ठीक है, D A B is equals to angle C B A, C B A यानी कि C B A is equals to angle C B A.
देखो ये आ, इसको अगर मैं रब करूँ फिर से एक और बार आपको बताऊँ तो ये तो ये तो हमें कॉन्ग्रुएंट प्रूफ करने में लिख दूँगी। D A B D A B यानी कि ये वाला एंगल इक्वल है किसके, सी बी ए के, सी बी ए के, इसके इक्वल है, ठीक है। ये चीज़ हम लोगों को बतानी है, ये भी हमें गिवन है, मतलब दो चीज़ें हमें गिवन है, एक ये गिवन है और एक ये गिवन है। हम लोगों को प्रूफ क्या करना है, हम लोगों को प्रूफ करना है कि ट्राइंगल ट्राइंगल ए बी डी यानी कि ए बी डी ये वाला जो ट्राइंगल है वो इक्वल है बी, ये वाला triangle A B D A A B D ये वाला triangle B A C B A C यानी कि इस वाले ट्राइंगल के क्या हैं आपस में ये दोनों ट्राइंगल कॉन्ग्रुएंट हैं। और बी डी यानी कि ये वाली लाइन किसके इक्वल बतानी है, ए सी के इक्वल बतानी है। तो ये चीज़ें हम लोगों को करनी है। और angle A B D A B D यानी कि ये वाला एंगल किसके इक्वल बताना है, B A B A C के, ये वाला एंगल इस वाले एंगल के इक्वल बताना है। देखो कौन सा वाला हम लोगों को बताना है, angle A B D A B sorry ये ए बी डी ये वाला एंगल किसके इक्वल बताना है, बी ए सी के, बी ए सी इस वाले के, इस वाले के, ठीक है। इस ट्रायंगल में ये वाला एंगल और ये वाला एंगल आपस में इक्वल हमें बताने हैं। तो हम लोग क्या करते हैं, हम लोग ना यहाँ पे एक और इस तरीके से ये फिगर बना लेते हैं क्योंकि बार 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 देखने में दिक्कत हो जाएगी ऊपर नीचे करके। तो ये है ऐसे करके, है ना, इस तरीके से ऐसे हम लोगों का ये बना हुआ है। तो ए और डी बी सी ये वाला एंगल इसके इक्वल है, ये वाली लाइन इस वाली लाइन के इक्वल हमें गिवन है। तो हम लोगों को गिवन है ये ये चीज़ें, ये एंगल इक्वल है और ये दो साइड्स इक्वल हैं। तो अब हम लोगों का कौन कौन सा ट्रायंगल हम लोगों को लेना है, ए बी डी। कौन सा ट्रायंगल, ए बी डी, ये वाला ट्रायंगल, ठीक है, ए बी डी ये ट्रायंगल और B A C B A C यानी कि बी ए सी। तो मैं दूसरे कलर से कर देती हूँ, बी ए सी, ठीक है। एक तो जो ये वाला है, ये वाला ट्रायंगल है, ये ये वाला, और एक जो ये येलो से रेड से कर देती हूँ, चलो अब ये वाला, ये दो इस तरीके से ये वाले दो जो ट्रायंगल्स हैं ना, इनको हम लोगों को क्या करना है, इन ट्रायंगल्स को हम लोगों को कॉन्ग्रुएंट करके दिखाना है। एक तो ये वाला, ये सबसे मैं बार बार इसलिए बता रही हूँ क्योंकि इसी में कन्फ्यूजन हो जाती है कि इन दोनों में तो एक ये कॉमन पार्ट आ रहा है, यस, इन दोनों में एक ये वाला कॉमन पार्ट आ रहा है, ठीक है, ये वाला, अगर ये वाला येलो है और ये वाला जो अलग सा कलर बन रहा है ना, ये हम इसको अगर मैं ऐसे करके कर दूँ, ये ये दो, ये वाला जो रेड वाला पार्ट है ना, ये इन दोनों में कॉमन बन रहा है। एक तो ये वाला ट्रायंगल बन रहा है और एक ये वाला ट्रायंगल बन रहा है। रेड वाला पार्ट इसमें और इसमें दोनों में कॉमन है, तो इनको हमें कॉन्ग्रुएंट करके दिखाना है।
तो ये एस ए एस कॉन्ग्रुएंसी से हो जाएंगे। कैसे, तो देखो एक तो ये B C is equals to A B है, ये हमें गिवन है, इसमें हमें गिवन है ना कि देखो B C is equals to A D, ये एक चीज़ हमें गिवन है। दूसरी चीज़ हम लोगों को एंगल गिवन है कि एंगल डी ए बी, यानी कि ये वाला एंगल और ये वाला angle D A B is equals to angle C B A, ये हम लोगों को गिवन है। और फिर उसके बाद ए बी, यानी कि ये वाला, ये वाला, ब्लैक कलर ले लेती हूँ, ये ये वाला ए बी ए बी देखो दोनों में कॉमन आ रहा है ना। ट्रायंगल कौन सा है, देखो इसमें भी ए बी आ रहा है और इसमें भी ए बी आ रहा है, तो ए बी ए बी हमारा कॉमन आ जाएगा, थर्ड आ जाएगा A B is equals to A B common. तो इसका मतलब क्या हो गया, एक तो ये ये वाला हो गया, तो हमारे पास तीन चीज़ें आ गई। तो इसका मतलब क्या है, तो ये हमारा आ गया और ये साइड हो गई, तो हमारा ये जो दोनों ट्राइंगल्स हैं ना, triangle A B D is congruent to triangle B A C, ये हम लोगों की चीज़ हो जाएगी। तो एक ये हो गया, एक ये हो गया और एक ये हो गया, तीन ये हो गई। और इस तरीके से हम लोगों की क्या हो जाएंगे, हमारे कॉन्ग्रुएंट ये हो जाएगा। ठीक है, अब सेकंड पार्ट देख लेते हैं। सेकंड पार्ट में हम लोग को क्या बोला गया है, B D is equals to A C, यानी कि बी डी ये ये वाली और ए सी ये ये दोनों क्या करनी है, ये दोनों आपस में हम लोगों हमें इक्वल बतानी है। तो इसमें क्या करेंगे हम लोग, देखो हमें पता है कि A B D is equals is congruent to, देखो ये triangle A B D is congruent to triangle B A C, ये तो अभी अभी हम लोगों ने कॉन्ग्रुएंट प्रूफ करा है ना, देखो ये यहाँ पे प्रूफ तो करा है हम लोगों ने, इसको तो ये कर दो, ये वाला ट्रायंगल, ये तो यही तो प्रूफ करा है हमने, A B D is congruent to triangle B A C. अगर ऐसा है तो देखो इसमें ये बी डी आ रहा है और इसमें ए सी आ रहा है, तो बाय सी पी सी टी, तो जो सेकंड पार्ट है ना, सेकंड पार्ट ये तो हमारा प्रूफ हो जाएगा किससे, बाय सी पी सी टी, क्योंकि हम इन दोनों को फर्स्ट पार्ट में कॉन्ग्रुएंट प्रूफ कर चुके हैं और सेकंड पार्ट जो है सी पी सी टी से ये प्रूफ हो जाएगा। कौन कौन सी एंगल्स बन रहे हैं, लाइंस बन रही हैं, ये बी डी और A C, B D, B D और ए सी, ये तो देखो इसी ट्रायंगल के पार्ट्स हैं ना, बी डी और ए सी, तो ये सी पी सी टी से हो जाएंगे सेम। और इस तरीके से जो ये ट्रायंगल हम लोगों ने क्योंकि कॉन्ग्रुएंट कर दिया है, triangle A B D is congruent to triangle B A C, तो एंगल ए बी डी और एंगल बी ए सी ये सी पी सी टी से हमारे हो जाएंगे equal. Angle A B D is equals to angle B A C हो जाएगा। देखो एंगल कौन कौन से एंगल बन रहे हैं, देखो ये वाले angle B A D, B A D ठीक है, इज इक्वल्स टू एंगल कौन सा पूछा है हम, B A C, B A C, ये भी हम लोगों का सी पी सी टी से ही कॉमन हो जाएगा, क्योंकि इस ही दोनों ट्रायंगल्स के ये सारे के सारे पार्ट हैं। तो हमारे हमने फर्स्ट वाला पार्ट प्रूफ कर दिया, इससे हम लोग फिर सेकंड और थर्ड वाला जो पार्ट है सी पी सी टी से ही प्रूफ हो जाएंगे, क्योंकि ये दोनों आ, उसी ट्रायंगल के पार्ट हैं। तो हमने इस वीडियो में दो क्वेश्चंस देख लिए, होपफुली आपको अच्छे लगे हैं। अच्छे लगे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करिए और शेयर करिए। Thank you.